हर गार्डनर चाहता है कि उनका जो गार्डन हो वो अपने बजट में हो, यानी कि पॉकेट बजट में हो। तो आज मैं फिर वैसे प्लांट का कलेक्शन लेके आई हूँ जो कि पॉकेट बजट में है। और पॉकेट बजट के साथ साथ ये सारे प्लांट परमानेंट प्लांट है, पैसा वसूल प्लांट है, बहुत हेल्दी प्लांट है। और ये प्लांट बहुत एक दो नर्सरियों में अब दिखने को मिलता है, जो कि आप ये पुस्ता रोड साइड में ही आपको दिखने को मिलता है। तो आज मैं आप लोगों से मोनिका nursery शेयर करूंगी। हेलो फ्रेंड, मैं सुरभि। तो जो भी इनके पास ये प्लांट है, मिट्टी के पॉट में लगे लगे हुए प्लांट हैं और जितने प्लांट आपको यहाँ दिखने को मिलेंगे नॉर्मल सॉइल में ही दिखने को मिलेंगे। तो बहुत लोग होते हैं जो कि जो पुणे वाली वेराइटी होती है रेड सॉइल में, वो लगाने से बचते हैं, क्योंकि जो गर्म वेदर होती है वहाँ ये प्लांट चलते नहीं हैं ज़्यादा, और जो गार्डनिंग में परफेक्ट हैं वही इन्हें ग्रो कर सकते हैं। लेकिन जो नॉर्मल गार्डन सॉइल में है और जो मिट्टी के पॉट में लगे प्लांट होते हैं वो कोई भी गार्डनर बहुत इजी से ग्रो कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ के जो प्लांट हैं वो काफ़ी हेल्दी हैं और उनकी प्राइस भी बहुत रीजनेबल है। और ये प्लांट जो आपको मैं शेयर करूँगी गर्मियों के बेस्ट प्लांट है, यानी आप जून महीने में भी इन्हें ग्रो कर सकते हैं। पैसा वसूल प्लांट है, यानी एक बार ले जाइएगा तो दोबारा इन्हें ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये बहुत हार्डी प्लांट होते हैं। एक से दो, दो से तीन, तीन से चार मल्टीप्लाई होते हैं और गार्डन में आप आपके गार्डन में चार चार लगा देते हैं। बहुत खूबसूरत कलेक्शन है। सबसे बड़ी बात कि ये हमारे बजट में सारे प्लांट है। तो वीडियो पसंद आती हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है।
ये का वीडियो लिए का पीछे हो।
तो ये nursery जो पुस्ता रोड वाली साइड में है वहाँ पर है, आप उस साइड जाइएगा तो ये nursery मिल जाएगी।
तो वीडियो क्यों नहीं डाले? अब मुझे न पता कुछ।
और इसका जो फ़ोन नंबर है और एड्रेस है मैं स्क्रीन पर भी दे दूँगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी।
मना क्या?
एड्रेस का कुछ प्रॉब्लम हो तो आप इनसे पूछ लीजिएगा। और देखिए ये केल फूल है, एटी रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। और ये मैरून पत्तों वाला है और ग्रीन पत्तों वाला दोनों मिल जाएगा। लगा लगा हुआ प्लांट है, देख ही सकते हैं। नॉर्मल गार्डन सॉइल में आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और कहा जाए तो समर का बेस्ट प्लांट है, यानी तेज़ गर्मी में भी इसकी अच्छी फ्लावरिंग होती है। और नीचे से बहुत सारे प्लांट इसके मल्टीप्लाई होते हैं, जिसे अलग करके राइजोम टाइप के इस, इसके नीचे रूट बनते हैं, अलग करके बहुत सारा प्लांट तैयार कर सकते हैं। और इधर इनके वेरीगेटेड रिबन ग्रास है, पॉट में लगा लगा हुआ प्लांट है, बहुत खूबसूरत प्लांट है। ये मात्र आप ये पॉट में लगा लगाया हुआ फिफ्टी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। बहुत खूबसूरत इसके पत्ते लगते हैं। इसके नीचे बहुत सारे बेबी प्लांट है, जिसे अलग करके बहुत सारा प्लांट तैयार कर सकते हैं। हैंगिंग बास्केट का बहुत खूबसूरत प्लांट है। इधर ये आपको क्रिसमस ट्री है जो कि पॉट में लगा लगा हुआ है, वन फिफ्टी में आप ले जा सकते हैं। ये डेविल वेरीगेटेड डेविल बैकबोन है जो कि छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है, ये फिफ्टी रुपीज़ में आपको यहाँ मिल जाएगा।
और ये वेरिगेटेड वाला डेविल बैकबोन बहुत कम नर्सरियों में दिखने को मिलता है, तो ये भी बहुत खूबसूरत कम धूप में चलने वाला इंडोर प्लांट है। और इधर देखिए ये रिबन ग्रास ग्रास है जो ग्रीन नॉर्मल वाला है, ये आपको पूरा भरा हुआ पॉट एटी रुपीज़ में मिलेगा और बहुत हार्डी प्लांट है और जिसके यहाँ छन छन की धूप आती हो इन प्लांटों को लगा सकता है। और इधर इनके रेन लिली पॉट में लगा लगाया हुआ मिल जाएगा, बहुत सारे इसमें बल्ब लगे हुए हैं। और ये बता रहे थे कि इनमें वाइट, येलो, पिंक कलर तीन कलर हैं, लेकिन हाँ फूल नहीं आने से पता नहीं चल रहा था, लेकिन ये तीन कलर आपको यहाँ मिल जाएंगे। इधर समर का बहुत खूबसूरत बल्ब से लगने वाला एमरल्ड लिली है, देख ही सकते हैं। ये मिट्टी के पॉट में लगा हुआ है, एट इंच के पॉट में लगा हुआ है और एक में दो, किसी में तीन बल्ब लगे हुए हैं। तो ये भी समर का बहुत खूबसूरत हार्डी प्लांट है और लिली के ये भी मल्टीप्लाई होके बहुत सारा प्लांट बन जाता है, यानी एक से दो, दो से तीन, बहुत सारा आप ए, एक बल्ब से प्लांट तैयार कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत इसमें स्टिक निकलता है, समर में ही इसमें फ्लावर आते हैं और इसकी पत्तियां भी बहुत खूबसूरत होती है। तो आप यहाँ से एमरल्ड लिली के पॉट में लगा लगाया हुआ ले जा सकते हैं। पॉली बैग में तो मैंने नहीं देखा पॉली बैग में है कि नहीं, आप इनसे पूछ लीजिएगा, लेकिन हाँ पॉट में भी एटी रुपीज़ में रिजनेबल प्राइस से लगा लगाया हुआ बल्ब आपको मिल जाएंगे। तो देखा जाए तो ये नॉर्मल सॉइल में मिट्टी के पॉट वाले बहुत कम ही अब ऑप्शंस बच गए हैं मयूर विहार के नर्सरियों में, ज़्यादातर तो रेड सॉइल वाले ही आते हैं। लेकिन हाँ ये Monika nursery हुआ या पर्यावरण nursery, इनमें ये सारे नॉर्मल गार्डन सॉइल वाले आपको प्लांट मिल जाएंगे। देखिए ये हंड्रेड ट्वेंटी का है, पूरा बास्केट भरा हुआ है, बेबी टीयर का है। बेबी टीयर आपको इनको पॉली बैग में भी आपको मिल जाएगा यहाँ ट्वेंटी रुपीज़ में, जिसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। तो बेबी टीयर इन्हीं के यहाँ देखने को ज़्यादातर मिलता है। और इधर देखिए ये, ये ये सारे एरिका पाम है जो कि आप यहाँ से वन ट्वेंटी में ले जा सकते हैं। सिंगोनियम की बहुत अच्छी वैरायटी इनके पास है जो कि फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट है। ट्वेंटी रुपीज़ वाले बहुत सारे आपके ऑप्शंस मिल जाएंगे जो देखने में तो खूबसूरत हैं ही, आपके पॉकेट बजट है, मल्टीप्लाई है, एक से दो, दो से तीन आप कटिंग लगा सकते हैं। जैसे वंडरिंग जू हुआ और फाइकस की कुछ वेराइटी हुई। और ये देखिए ये भी पॉट में लगा लगा आप यहाँ से फाइकस, बहुत हार्डी फाइकस है, बहुत इसमें शाइनिंग वाला पत्ते वाला ड्वार्फ वाला वेराइटी है, ये मात्र आप यहाँ से फिफ्टी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। और इधर जैसा कि मैंने बोला कि बेबी टीयर आपको मिल जाएंगे यहाँ ट्वेंटी रुपीज़ में, जो कि पॉली बैग में लगे हुए हैं। छोटी सी कटिंग अगर आप इसकी मिट्टी में डाल देते हैं तो तेज़ी से ये फैल जाता है। हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत खूबसूरत ये प्लांट है, तो आप यहाँ से ये भी ले जा सकते हैं। ट्वेंटी रुपीज़ के आपको बहुत सारे यहाँ प्लांट मिल जाएंगे, आप वहाँ जाइएगा तो आपको जैसे कि मॉसरोज हुआ, पॉसोलिन हुआ, ये सब आपको मिलेंगे। जेट प्लांट है जो कि इसकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, ये भी आप यहाँ से ट्वेंटी रुपीज़ ले जा सकते हैं। स्नेक प्लांट है जो कि पॉट में लगा लगा हुआ है, पॉट और प्लांट पर डिपेंड है, जो कि एटी रुपीज़ से स्टार्ट है और हंड्रेड से लेके वन फिफ्टी तक भी आपको इनके प्लांट मिल जाएंगे। जैसे प्लांट की ग्रोथ है, जैसे पॉट की साइज है, उसके अनुसार आपको मिलेंगे। वन फिफ्टी में आपको ये क्लाडियम पॉट में लगा लगाया हुआ मिल जाएगा, मिट्टी के पॉट में लगा लगाया हुआ, जिसको आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। देख ही सकते हैं कितना खूबसूरत है। और ज़्यादा प्लांट लेने पर ये बार्गेनिंग भी करते हैं और बहुत सुंदर है, बहुत बुशी प्लांट है। तो बल्ब से लगने वाला कलाडियम बहुत खूबसूरत है, तो आप इनके यहाँ से ला सकते हैं, लगा लगा हुआ प्लांट है। रजनी रजनीगंधा है, आप देख ही सकते हैं, ये भी आप यहाँ से हंड्रेड रुपीज़ में ले जा सकते हैं। और एक में कम से कम बीस से पच्चीस बल्ब लगे होंगे। देख ही सकते हैं भरा हुआ पूरा ये पॉट है, बहुत खूबसूरत इसके फूल आते हैं, स्टिक आते हैं। ये सभी जानते हैं कि रजनीगंधा कितना खुशबू वाला प्लांट है। पारी पारिजात है, पारिजात भी पॉट में लगा लगाया हुआ है। प्लांट छोटे छोटे, आप इनसे दाम पूछ लीजिएगा। वो बता रहे थे कि जो लेगा मैं उनको दाम हम बता दूंगा। मेरे ख्याल से ये एटी से हंड्रेड रुपीज़ के बीच बीच में आपको मिल जाएगा। कुछ तो इसमें फिफ्टी रुपीज़ वाले भी प्लांट है, तो पूछ लीजिएगा। पॉट में लगा लगाया हुआ प्लांट है। आंवला है, आंवला भी आपको यहाँ से हंड्रेड रुपीज़ में लगा लगाया हुआ पॉट में मिल जाएगा। आंवला लोग आजकल सूप प्लांट के रूप में लगाते हैं, तो आंवला का भी बहुत सारा प्लांट आपको यहाँ दिखने को मिल जाएगा। और ट्वेंटी रुपीज़ वाले बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कि मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया हुआ था। और ये मरुआ तुलसी है, मरुआ तुलसी आप एटी रुपीज़ में पॉट में लगा लगा हुआ आपको मिल जाएगा। कुछ आपको मधुमालती है, ये भी आपको फिफ्टी रुपीज़ में कुछ पॉली बैग में मिल जाएंगे। ये अगेव है, अगेव आपको फिफ्टी रुपीज़ में और जो बड़े पॉट में वो एटी रुपीज़ में मिलेगा। एटी रुपीज़ में आपको ये बेलपत्र के प्लांट भी मिल जाएंगे। आप पॉली बैग में देख लीजिएगा, पॉली बैग में भी इनके रखे हुए हैं। ये आपको एटी रुपीज़ में पॉट में लगा लगाया हुआ नॉर्मल गार्डन सॉइल में मोगरा मिल जाएगा। परमानेंट का बहुत अच्छा कलेक्शन है, अंदर जाइएगा तो बहुत चीज़ आपको देखने को मिलेगा। और इधर इनके कुछ जो पिछले बार मैंने शेयर किया हुआ था फिलोडेंड्रॉन की वेराइटी है जो कि एटी एटी रुपीज़ में आप ले जा सकते हैं। ये छोटे रेयर प्लांट के ऑप्शंस बहुत कम आते हैं। सिंग ये सिंगोनियम है, सिंगोनिया आप यहाँ से सिक्सटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। ये स्मॉल वेराइटी वाला छोटे पॉट में आपको मिलेगा। बीच में इसके जो pink colour, light pink colour के आते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं ये। और ये कॉपर टाइप का ये है, ये पॉट में लगा लगा हुआ आप एटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। और रियो प्लांट है, रियो प्लांट ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। फिलोडेंड्रॉन की जो वेराइटी है आप ये एटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। बहुत तेज़ी से इस फिलोडेंड्रॉन की ग्रोथ होती है।
देख ही सकते हैं बहुत खूबसूरत जो इसका जो न्यू जो पत्ते का वो होता है निकलते हैं रेड कलर के, बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो ये जितने प्लांट हैं ना देखने में बहुत खूबसूरत, दाम भी इनके कम होते हैं और परमानेंट प्लांट होते हैं। जैसे सिंगोनियम तो ज़रूर लगाइएगा, इजी टू ग्रो प्लांट है। हंड्रेड रुपीज़ में आप ये एग्लोनिमा की वेराइटी ले जा सकते हैं। बहुत बुशी हेल्दी प्लांट मैंने भी बहुत पहले लिया था जो कि आज वो तीन सौ रुपये के प्लांट के बराबर हो गए हैं। तो छोटे ऑप्शंस में अगर रेयर प्लांट आए तो ज़रूर ले लें, क्योंकि महंगे प्लांट हम ख़रीद नहीं पाते हैं। और देखिए ये रूबी रबर प्लांट है हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ में, और कुछ गोल्डन रबर प्लांट है, तो ये भी आप ले जा सकते हैं। ये भी बहुत जो इसके बड़े प्लांट होते हैं कॉस्टली आते हैं, अगर यही प्लांट बड़े हो जाते हैं तो, और इनको आप छोटे ऑप्शंस में ले जाते हैं तो दाम भी कम होते हैं और हमारे गार्डन में ये एक रेयर प्लांट भी जुड़ जाते हैं, ऐड कर लेते हैं। लेपर्ड लिली है, लेपर्ड लिली आप यहाँ से एटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। देख ही सकते हैं पूरा पॉट भरा हुआ है, बहुत सुंदर लगता है लेपर्ड की तरह इसकी पत्तियाँ की जो स्ट्रक्चर होती है दिखने को मिलता है। मदर ऑफ थाउजेंड भी आपको यहाँ मिल जाएगा, पॉट में लगा हुआ आपको स्पाइडर प्लांट भी मिल जाएगा। अगर जो बिगनर है इस nursery में ज़रूर आए, क्योंकि इनके यहाँ जो प्लांट आपको मिलेंगे वो पॉट में लगा लगा हुआ और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हेल्दी प्लांट मिलेंगे। और कहा जाए तो बहुत सस्ते रेट में आपको इस nursery में प्लांट मिल जाएंगे। और देख ही सकते हैं बहुत सारा ये सारे जितने भी कलेक्शन आप देख रहे हैं, लैला मजनू हुआ, खुफिया हुआ, ये सब आपको यहाँ ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएंगे। कुछ मोगरा हुआ जो पॉली बैग में है, और हैबिस्कस की दो तीन कलर की वैरायटी आपको यहाँ फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएंगे। ट्वेंटी रुपीज़ में आपको लालटाना मिल जाएगा, कुछ येलो है, कुछ रेड कलर में आपको मिल जाएंगे। प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, करी पत्ता है जो कि आप यहाँ से ट्वेंटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। और भी बहुत सारे प्लांट हैं जो कि आपकी पॉकेट बजट में आपको यहाँ आ, मिल जाएंगे। और देख ही सकते हैं सैलरी है, सैलरी भी आप यहाँ से ट्वेंटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। तो देखा जाए तो जैसे लालटाना हुआ और ये खुफिया वगैरह हुआ, मॉस रोज, पोर्सलिन समर का बेस्ट प्लांट है और दाम भी इनके बहुत अच्छे रिजनेबल होते हैं। मॉस रोज भी आपको देसी वाले आपको आ, मिलेंगे, हाइब्रिड वाले आपको यहाँ नहीं मिलेंगे, दे, देसी वाला दिखने को मिल जाएगा। तुलसी भी है, काली तुलसी और रामा श्यामा तुलसी आपको यहाँ ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। कोचिया है, बालसम है, ये सब आपको ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में दिखने को मिल जाएगा। खाद भी इनके पास है, आप खुला खाद भी ले जा सकते हैं। ये गट्टे में गोबर की खाद भी आपको यहाँ मिल जाएगी, बर्मी कंपोस्ट भी आपको मिल जाएगी। मेरे ख्याल से ये बड़े जो गट्टा होता है उसमें सिक्सटी रुपीज़ में पूरा गट्टा मिल जाएगा, बोरिया खाद का मिल जाएगा गोबर की। ये सुख शांति का पौधा ज़रूर लगाइएगा, बहुत शुभ मानते हैं। और ये मात्र आप यहाँ से ट्वेंटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। धनबर्जिया है जो कि परमानेंट प्लांट है, ब्लू कलर की घंटी आकार की बहुत सुंदर फूल आते हैं और ये भी पॉट में लगा लगाया हुआ आपको यहाँ से एटी रुपीज़ में मिल जाएगा। सेरेमिक पॉट का बेस्ट कलेक्शन है, बहुत खूबसूरत कलेक्शन है और इसकी रेट भी रीजनेबल है। और इसके बारे में आप, मैं फ़ोन नंबर जो स्क्रीन पर दे रही हूँ मोनिका से, आप बात कर लीजिएगा। उनको सही प्लांट के दाम हो या पॉट के दाम हो वही आपको बता देंगी। और इधर देखिए बहुत रेयर एक स्नेक प्लांट की वेराइटी है, बरसिंगा जैसा इसकी ये स्ट्रक्चर होती है और ये आप यहाँ से टू हंड्रेड में ले जा सकते हैं। बहुत कम ही नर्सरियों में ये स्नेक प्लांट दिखने को मिलता है। ये सिंसेवेरिया की एक वेराइटी है, बहुत सुंदर लगता है और काफ़ी कॉस्टली आता है ये, लेकिन ये आपको यहाँ टू हंड्रेड में मिल जाएगा और वो भी कहा जाए तो लगा लगा हुआ पॉट में मिल जाएगा। एलोवेरा है, पॉट में लगा लगा हुआ आपको फिफ्टी रुपीज़ में मिल जा मिल जाएगा। देख ही सकते हैं काफ़ी मोटी मोटी इसकी पत्तियाँ हैं और इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है और लगा लगा हुआ प्लांट है। एक आप पॉट ले जाइएगा तो इसके नीचे से बहुत सारे बेबी पफ निकलते हैं जिन्हें अलग करके बहुत सारा प्लांट तैयार कर सकते हैं। और एलोवेरा अपने गार्डन में रखना ही चाहिए क्योंकि एक हर्बल प्लांट है, हमारे स्किन से हो, हेयर के में हो, बहुत चीज़ों में ये काम आता है। तो एक बार इस nursery में ज़रूर विजिट कीजिएगा। दाम के बारे में कुछ पूछना हो तो आप मोनिका से फ़ोन करके पूछ सकते हैं या एड्रेस के बारे में भी, और वहाँ जाने पर बहुत सारा और भी कलेक्शन देखने को मिलेगा। तो होप मेरी शेयरिंग पसंद आई होगी। Thank you.